दोस्तों Redmi Note nine आज इंडिया में लॉन्च हो गया है, साथ में Samsung Galaxy M thirty one S और उसके अलावा Oppo Reno four Pro smartphone भी इसी महीने लास्ट में लॉन्च होने वाले हैं। और भी ढेर सारी tech news पर चर्चा करेंगे आज के एपिसोड में, देखते रहिए वीडियो लास्ट तक। मैं हूं अशफाक और आप देखना शुरू कर चुके हैं the technical charger. तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, लेकिन जान लेते हैं सैटरडे वाले पोल का हाल, जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि अमेजॉन इंडिया पर जब भी कोई सेल आती है तो क्या आप लोगों ने उसका फायदा उठाया है। बारह परसेंट लोगों ने दोस्तों जवाब दिया है कि हाँ, हर बार फायदा उठाते हैं, जबकि अठासी परसेंट लोगों ने कहा है कि नहीं, उल्लू बनाते हैं इसलिए हम अमेजॉन पर परचेज नहीं करते हैं। आते हैं दोस्तों आज के पोल पर। आज आपको बताना है कि जितनी तेजी से स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं मार्केट में, एक के बाद एक हर दूसरे तीसरे दिन कोई ना कोई नया स्मार्टफोन लॉन्च हो रहा है, क्या आपको कंफ्यूजन होता है कि कौन सा फ़ोन परचेज करें या फिर इंतज़ार करें और आने वाले किसी फ़ोन का? दोस्तों जवाब देना आज के पोल में मत भूलिएगा। आते हैं सबसे पहली न्यूज़ पर। Redmi Note nine आज इंडिया में दोस्तों लॉन्च हो गया है। Quad camera, punch hole display, साथ में पाँच हज़ार बीस एम ए एच की battery, MediaTek Helio G eighty five processor, साथ में दो रैम वेरिएंट चार जी बी छः जी बी, चार जी बी वेरिएंट के लिए आपको ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देने होंगे, जबकि छः जी बी वेरिएंट के लिए चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये कंपनी ने प्राइस इंडिया में दोस्तों रखी है। अगली न्यूज़ है दोस्तों Samsung Galaxy M thirty one S smartphone का ऑफिशियल टीजर कंपनी ने आज सोशल प्लेटफॉर्म पर रिलीज कर दिया है। लॉन्चिंग डेट कंफर्म हो गई है। इंडिया में तीस जुलाई को ये फोन लॉन्च होने वाला है। क्वाड कैमरा, चौंसठ मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में छह हज़ार एम ए एच की बड़ी बैटरी और जिसको चार्ज करने के लिए पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग हमें इस फोन में देखने को मिलेगी। बाकी देखते हैं कि प्राइस ऑफिशियल कंपनी क्या रखती है। अगली न्यूज़ है दोस्तों Oppo Reno four Pro smartphone भी इंडिया में लॉन्च होने जा रहा है इकतीस जुलाई को। ऑफिशियल टीजर फ्लिपकार्ट पर रिलीज हो गया है। इस फोन में आपको बता दूं कि ऑलरेडी जो चाइना में वेरिएंट लॉन्च हुआ है वही वेरिएंट यहां पर भी लॉन्च होगा। ट्रिपल रियर कैमरा है, सामने की तरफ पंच होल सेल्फी कैमरा है। उसके अलावा बता दूं आपको चार हज़ार एम एच की बैटरी मिल रही है, super VOOC two point O charger मिलेगा पैंसठ वाट की चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। साथ में इस फोन के डिस्प्ले में भी खासियत है दोस्तों, three D borderless sense screen हमें इसमें देखने को मिलेगी जो कि नब्बे हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आएगी। बाकी देखते हैं कि प्राइस कंपनी इंडिया में लॉन्चिंग के टाइम पर क्या रखती है। न्यूज़ है दोस्तों Realme five G connectivity वाले नए स्मार्टफोन की सीरीज को लॉन्च करने जा रही है जल्द ही। इस पर काम चल रहा है। टीजर कंपनी ने ऑफिशियली रिलीज कर दिया है जिसमें कि पंच होल डिस्प्ले भी हमें देखने को मिलेगी। कौन सी सीरीज है ये तो अभी कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है एक्सपर्ट्स की तरफ से कि I F A twenty twenty में जहां पर पहली बार Realme शामिल हो रहा है वहां पर शायद ये सीरीज अनाउंस कर सकती है। बाकी इंतजार रहेगा इस इवेंट में और भी डिटेल्स सामने आने का। अगली न्यूज़ है दोस्तों Realme six series में एक और नया फैमिली मेंबर जल्दी इंडिया में जुड़ने जा रहा है। चौबीस जुलाई को लॉन्च होगा Realme six i, जिसमें कि क्वाड कैमरा के साथ में हमें पंच होल डिस्प्ले मिलने वाली है। प्रोसेसर की बात करें तो MediaTek Helio G eighty T processor इसमें कंपनी ने यूज किया है। चार जी बी छह जी बी रैम वेरिएंट में फोन launch होगा। दोस्तों साथ में बता दूं कि अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर कंपनी ने इसमें यूज किया है। ऑफिशियल टीजर फ्लिपकार्ट पर रिलीज हो चुका है। अगली न्यूज़ है दोस्तों, Vodafone Idea ने eSIM का सपोर्ट इंडिया में रिलीज कर दिया है। शुरुआत में एप्पल आईफोन के चुनिंदा हैंडसेट्स और सैमसंग के कुछ स्मार्टफोन्स पर ही मिलेगा, जैसे कि आईफोन इलेवन के जितने स्मार्टफोन हैं या फिर आईफोन एक्स के जितने भी मॉडल मौजूद हैं उन सब पर यह सपोर्ट मिल जाएगा। साथ में सैमसंग जेड फ्लिप और गैलेक्सी फोल्ड पर भी ये आने वाले दिनों में हमें देखने को मिलेगा। लेकिन ये ध्यान रहे कि अभी सभी सर्किल्स में ये सुविधा मौजूद नहीं होगी। महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात जैसे सर्किल्स में अभी ये शुरुआत की जाएगी। बाकी आने वाले दिनों में और भी सर्किल्स में इसका विस्तार भी दोस्तों कर दिया जाएगा। न्यूज़ है दोस्तों tiktok के बारे में। इंडिया में तो ऑलरेडी बैन हो चुका है और भी बहुत सारे मुल्कों में इस पर बैन के लिए कार्रवाई चल रही है। ऐसे में एक और नई खबर आई है ऑस्ट्रेलिया से, जो कि tiktok के लिए बेहतर नहीं है। वहां पर इसको स्क्रूटनी में रखा गया है, यानी कि अभी इसकी जांच चल रही है। सिक्योरिटी डेटा को लेके कुछ पंगे हैं जिस पर गवर्नमेंट इस पर ध्यान दे रही है और इसकी जांच चल रही है। देखते हैं आने वाले दिनों में उस जांच के बाद क्या निकल के आता है और क्या tiktok ऑस्ट्रेलिया में भी बैन होता है। अगली न्यूज़ है दोस्तों, ओप्पो के सीरीज का अगला आने वाला स्मार्टफोन है ओप्पो के सेवन, जो कि फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में आएगा। लॉन्चिंग से पहले इसके स्पेसिफिकेशन दोस्तों ऑनलाइन हो गए हैं लीक, जिससे पता चल रहा है कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सात सौ पैंसठ जी चिपसेट हमें इसमें देखने को मिलेगा। तीस वाट की फास्ट चार्जिंग मिलेगी, साठ हर्ट्ज के यानी सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में डिस्प्ले आएगी। आपको बता दें के फाइव का ये सक्सेसर वर्जन है, के सिक्स को ड्रॉप करके K seven five G company ला रही है। कब तक लाएगी, कब तक लॉन्च करेगी, इंतजार रहेगा डिटेल सामने आने का। अगली न्यूज में दोस्तों रियलमी से जुड़ी हुई है। आपने ध्यान दिया होगा तो इस वीडियो में रियलमी से जुड़ी हुई काफी न्यूज शामिल हो गई है। फिलहाल बता देते हैं आपको ये लास्ट न्यूज भी। रियलमी इंडिया में विचार कर रही है टेन वाट के यानी कि दस वाट के वायरलेस चार्जर को लॉन्च करने पर। कब तक लॉन्च होगा ये तो भी कंफर्म नहीं है, लेकिन जिस तरीके से अभी रियलमी के काफी स्मार्टफोन और काफी डिवाइसेज इंडिया में लॉन्च होने के लिए वेट कर रही हैं, तो शायद हमें उम्मीद है कि शायद जुलाई के लास्ट तक यानी कि इस महीने के लास्ट तक हमें ये चार्जर भी देखने को मिल सकता है। बाकी क्या प्राइस रहेंगे और कब तक हमें ये इंडिया में मिल पाएगा, इंतजार रहेगा और जैसे कुछ पता चलेगा आप तक बात पहुंचा दी जाएगी। फिलहाल दोस्तों वीडियो करते हैं यहीं पर समाप्त। वीडियो में इतना ही। और भी ढेर सारी tech news अपडेट्स के लिए आप हमारी website W W W dot tech news dot in को विजिट कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इनवाइट कीजिए अपने फ्रेंड्स को। जाते हैं सब्सक्राइब अगर अभी भी नहीं करेंगे तो दबा दी ताकि अगले आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो अपना ख्याल रखिए, जुड़े मेरे चैनल के साथ। हिंदुस्तान जिंदाबाद।